संगर्ष में होती है व्यक्ति के मनोबल की पैजान इन संगर्षों से लड़कर ही व्यक्ति बनता है महान आज हम जो ध्यास पड़ते हैं वो बस उनी लोगों का है जिनोंने अपने जीवन में कड़ा संगर्ष किया जिनोंने अपने जीवन में कोई संगर्स नहीं किया उनके लिए ध्यास में कोई जगे नहीं है और जिनोंने अपने जीवन में कड़ा संगर्स किया उनकी वीर गाधाओं से ये ध्यास भड़ा पड़ा है अब चाहे वो महराना परताप हो या सिवाजी महराज अगर तुम भी अपने जीवन में करा संगर्स कर रहे हो तो ये बात निश्चित है कि तुम भी कुछ बड़ा करने वाले हो ऐसे सैनिकों को सारी तथा मानसिक मजबूती के लिए प्रसिक्षन दिया जाता है वैसे ही तुम भी आपने आपको मजबूत बनाओ तुम भी अपने आपको मजबूत बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दो मानसिक्ता ही सारी सफलताओं का दुवार है यही वो समय होता है जब ताकतवर लोग निकर जाते हैं तता कंजोर लोग विखर जाते हैं माम सिखता ही किसी भी मनुस्य की जीत या हार मिर्दारित करती है